Hello friends, welcome back to my channel. हाजिर हूँ एक नई लव स्टोरी लेकर, लव फ्रॉम डिवोर्स। ये इस ड्रामे की हिंदी एक्सप्लेनेशन का Part 1 है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कहानी की शुरुआत लैन से होती है, जो सच धज रही होती है क्योंकि आज उसका हस्बैंड अब्रोड से वापस आ रहा है। उसकी स्टेप मॉम उसे समझा रही होती है, चाहे जो मर्जी हो जाए तुम्हें अपने हस्बैंड से डिवोर्स नहीं लेना चाहिए, क्योंकि तुम्हारे डैड का बिजनेस उसी की कंपनी की वजह से चलता है। दूसरी तरफ हमें मुबाई को दिखाया जाता है जो लैन का हस्बैंड है। असिस्टेंट बोलता है, बॉस क्या आप श्योर हैं घर जाकर आप अपनी वाइफ को नहीं देखना चाहते? मुबाई को तो गुस्सा आ जाता है, उस लड़की का नाम मेरे सामने मत लो, नहीं तो मैं तुम्हें जॉब से निकाल दूंगा। असिस्टेंट लैन को कॉल कर कर बता देता है, बॉस वापस आ गए हैं लेकिन वो घर नहीं आएंगे। इधर मुबाई एक होटल जाता है पार्टी अटेंड करने। लिन नाम की लड़की बहुत ज्यादा खुश हो रही होती है, thank you मेरे बर्थडे पार्टी में आने के लिए। लेकिन मुबाई बोलता है, मुझे वो लोग बिल्कुल भी पसंद नहीं है जो मेरे काम के बीच में आते हैं। ये बोलकर वो स्टाइल मारते हुए पार्टी में आ जाता है। सभी बस उसे ही देखे जा रहे होते हैं क्योंकि मुबाई एक बहुत बड़ी कंपनी का सीईओ होता है। मुबाई शेयर होल्डर्स के पास आता है, बताओ आप लोग मुझसे क्या बात करना चाहते थे? एक शेयर होल्डर बोलता है, तुमने जो नया प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है ना, उससे हमारी कंपनी के स्टॉक प्राइसेस गिर रहे हैं, और जब तुम अब्रॉड में थे पीछे से तुम्हारे ससुर ने कंपनी में बहुत ज्यादा घोटाला भी किया है। उन्होंने हमारी कंपनी की रेपुटेशन की धज्जियां उड़ाकर रखी हुई हैं। मुबाई बोलता है, अगर आपका खत्म हो गया तो क्या मैं बोलूं? अब से ये प्रोजेक्ट मैं खुद हैंडल करूंगा, और रही बात मेरे ससुर की, उन्हें भी मैं खुद देख लूंगा। तभी वहाँ पर लैन भी आ जाती है और मुबाई को ढूंढने लग जाती है। लिन की फ्रेंड लैन को देखकर बोलती है, देखो ये यहाँ पर भी आ गई, अगर ये मुबाई की जिंदगी में ना आती ना तो आज मुबाई की वाइफ तुम होती। मुबाई वहाँ से निकल ही रहा होता है कि तभी वो लैन से टकरा जाता है। लैन गिरने वाली थी, मुबाई उसे पकड़ लेता है, पर जब वो देखता है ये तो उसकी ही वाइफ है तो जानकर उसे छोड़ देता है। लैन बोलती है, मैं तुम्हें घर वापस ले जाने आई हूँ। मुबाई पूछता है, किसके घर ले जाने आई हो? लैन बोलती है, हमारे घर। लेकिन मुबाई तो उसे डिवोर्स के पेपर थमा देता है, जल्दी से इन पेपर पर साइन कर दो, उसके बाद मैं तुम्हारे साथ घर चलूंगा। लैन तो शौक हो जाती है, क्या सच में तुम मुझसे डिवोर्स लेना चाहते हो? तभी लैन आ जाती है, क्या तुम्हें दिख नहीं रहा है मुबाई तुम्हें पसंद नहीं करता? तो एक कुत्ते की तरह तुम उसके पीछे पड़ गई हो। लेकिन लैन फिर भी मुबाई को मनाने लग जाती है, प्लीज ऐसा मत करो, मुझे छोड़कर मत जाओ। मुबाई को तो गुस्सा आ जाता है, बहुत हो गया, तुम्हारी फैमिली के इतने सारे झूठ मैं झेल चुका हूँ, बस और नहीं, इसलिए चुपचाप से डिवोर्स पेपर पर साइन कर दो। ये बोलकर वो जाने लगता है। लैन भी उसके पीछे जाने वाली थी, लेकिन जानकर पैर अड़ा देती है, जिस वजह से लैन का सर दीवार से टकरा जाता है और वो बेहोश हो जाती है। असिस्टेंट मुबाई को बताता है, बॉस आपकी वाइफ बेहोश हो गई है, पर मुबाई को लगता है कि वो एक्टिंग कर रही है, इसलिए अपने असिस्टेंट को बोलता है, इसे हॉस्पिटल ले जाओ और चेकअप के बाद मुझे रिपोर्ट ला कर दे देना। असिस्टेंट एम्बुलेंस को कॉल करता है।
टकराने की वजह से लैन को कुछ पुरानी चीजें याद आने लग जाती है। फ्लैशबैक में दिखाते हैं लैन जब वापस घर आती है तो उसे पता चलता है उस, उसकी मोम की डेथ उसके डैड की वजह से हुई थी और उसके डैड घर में एक नई मिस्ट्रेस को लेकर आ गए हैं। देखकर लैन उस मिस्ट्रेस पर चिल्लाने लग जाती है, जिस वजह से डैड उसे एक चाटा लगा देते हैं। लैन बोलती है, पहले आपने मेरी मोम को धोखा दिया और ऊपर से आप इस मिस्ट्रेस के लिए मुझे चाटा लगा रहे हो। भूलो मत, आपके पास जो भी बिजनेस है वो सब मेरी मोम ने ही आपको दिया है। डैड फिर से उसे चाटा मारने वाले थे, लेकिन तभी उसका सर दीवार से टकरा जाता है, जिसकी वजह से उसकी याददाश्त चली जाती है। प्रेजेंट में लैन हॉस्पिटल में होती है। वो अपने फ्रेंड येन को ये सारी चीजें बता रही होती है, कल अगर मेरा सर ना टकराया होता तो मुझे ये सारी चीजें कभी याद नहीं आती। इसका मतलब इतने टाइम तक मेरे डैड और मेरी स्टेप मॉम मुझे इस्तेमाल कर रही थी, क्योंकि मैं सब कुछ भूल गई थी। मेरी मोम ने जो सारी प्रॉपर्टी मेरे नाम पर की थी वो सब उन्होंने अपने नाम करवा ली है। यान पूछता है अब तुम्हारा क्या प्लान है? लैन बोलती है मेरे डैड ने उन्हें धोखा दिया है और मुझे भी, मैं उनसे सब कुछ वापस ले लूंगी जो मेरी मोम मेरे लिए देकर गई थी। साथ ही उस मिस्ट्रेस और उसकी बेटी को भी घर से धक्के देकर निकाल दूंगी। यान बोलता मोबाइल को इस बारे में बता दो। लैन मना कर देती है, अगर मेरी याददाश्त कभी गई ना होती ना तो मैं इस जैसे खूसट इंसान से कभी शादी ना करती। माना कि मेरी फैमिली ने इसे धोखा दिया है और झूठ भी बोले हैं, पर कम से कम उसे तो मुझसे सही तरीके से बात करनी चाहिए थी ना। लेकिन अब सही टाइम आ गया है, मुझे उससे दूर हो जाना चाहिए। दूसरी तरफ मोबाइल कंपनी में होता है और अपने असिस्टेंट से पूछता है मेरी वाइफ अब कैसी है? असिस्टेंट बताता है वो हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने वाली है और एकदम चकाचक है, साथ ही उन्होंने आपके लिए ये भेजा है। मोबाइल बोलता दिखाओ जरा क्या भेजा है। असिस्टेंट दिखाता है उन्होंने डिवोर्स के पेपर भेजे हैं। मोबाइल पूछता है बताओ एलिमनी के तौर पर वो कितने पैसे मांग रही है। असिस्टेंट बताता है बॉस मैडम ने कहा है वो आपसे एक पैनी भी नहीं लेना चाहती। मोबाइल तो शौक हो जाता है, ऐसा कैसे हो सकता है, ये लालची लड़की जरूर कोई ना कोई प्लान बना रही होगी बड़ा। वैसे उसने और क्या क्या कहा है? असिस्टेंट बताता है बॉस मैडम ने कहा है वो सच में अंधी थी जो आप जैसे हार्टलेस और मतलबी इंसान के साथ उन्होंने शादी कर ली। वो जल्द से जल्द आपको डिवोर्स देना चाहती हैं। वो आपसे किसी भी कीमत पर जल्द से जल्द डिवोर्स लेना चाहती हैं। मुबिन बोलता है मैं एकदम परफेक्ट हूँ, उसकी हिम्मत कैसे हो गई मेरे बारे में ऐसी बातें बोलने की, और डिवोर्स पेपर साइन करने वाला था। तभी उसे असिस्टेंट की बताई बातें याद आ जाती हैं कि लैन उसे बोल रही होती है कि मैं अंधी हूँ, तुम्हारे जैसे हार्टलेस और सेल्फिश इंसान से शादी की। ये सोचकर मोबाइल को गुस्सा आ जाता है, इसलिए डिवोर्स पेपर साइन करने से मना कर देता है। चलो हॉस्पिटल चलकर देखता हूँ आखिरकार वो करना क्या चाहती है। इसके बाद वो हॉस्पिटल पहुँच जाता है और आईने में खुद को देखकर स्टाइल मारने लग जाता है और रूम के बाहर से सुनने लग जाता है। लैन उसके बारे में ही बातें कर रही होती है। लैन अपने दोस्त को बता रही होती है मैं मोबाइल से बहुत ज्यादा नफरत करती हूँ, अगर मुझे टाइम ट्रेवल करने का मौका मिले ना तो मैं दोबारा उससे कभी शादी करूँ ही ना। यान बोलता है तुम एकदम बढ़िया बातें कर रही हो, जब तुम्हारी शादी हुई थी ना तुम एकदम बदल सी गई थी, तुम्हारे अंदर बिल्कुल भी सेल्फ कॉन्फिडेंस नाम का कुछ भी बचा नहीं था, इवन तुमने अपना फेवरेट प्रोजेक्ट भी छोड़ दिया था। लैन बोलती है सॉरी मुझसे गलती हो गई। यान बोलता है अब मैं बड़ा हो गया हूँ, प्लीज मुझे बच्चों की तरह ट्रीट मत करो। मोबाइल ये सब कान लगाकर सुन रहा होता है, तभी हवा की वजह से दरवाजा खुद ही ओपन हो जाता है और ये लोग उसे देख लेते हैं। मोबाइल बोलता है सॉरी मैंने तुम लोगों को डिस्टर्ब कर दिया होगा ना। लैन बोलती है यहाँ क्या करने आए हो, डिवोर्स पेपर साइन करें या नहीं? मोबाइल बोलता है अच्छा तो इस लड़के के लिए तुम मुझसे डिवोर्स लेना चाहती हो? लैन बोलती है डिवोर्स पहले तुम ही मुझे देना चाहते थे, अब बस मैंने तुम्हारी बात मानी है। यान बोलता है तुम फालतू की बकवास कर कर टाइम वेस्ट क्यों कर रहे हो, चुपचाप से डिवोर्स पेपर साइन क्यों नहीं कर देते? मोबाइल चिल्लाने लग जाता है मैं अपनी वाइफ से बात कर रहा हूँ, तुम बीच में क्यों घुस रहे हो? लैन बोलती है क्या कहा वाइफ, तुम्हारे मुंह से ये वर्ड सुनकर बड़ा फनी लग रहा है। लैन येन के साथ वहाँ से चली जाती है, इवन दरवाजा भी बंद कर लेती है। मुबाई को तो गुस्सा आ रहा था कि तभी लैन वापिस आ जाती है। मुबाई बोलता है क्या हुआ, अपनी गलती समझ आ गई क्या? लैन बोलती है मैं तुम्हें याद दिलाने आई थी, जल्दी से डिवोर्स पेपर पर साइन कर कर मुझे घर भेज देना। घर आने के बाद मुबाई को बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा होता है, मैं एकदम परफेक्ट हूँ, फिर भी वो इतनी ज्यादा बेइज्जती कर रही थी, वो भी अपने उस लिच्चर दोस्त के सामने। असिस्टेंट बोलता है बॉस क्या आप सच में मैडम से मिलने हॉस्पिटल गए थे? मुबाई बोलता है ये मेन पॉइंट नहीं है, मेन पॉइंट ये है कि वो मेरी ही आंखों के सामने किसी और लड़के का हाथ पकड़कर मुझे दिखा रही थी। उस लड़की का चेहरा देखकर तो मुझे बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ रहा है। असिस्टेंट बोलता है बॉस अब वो इतना बुरा भी नहीं है, इवन मैंने सुना है वो बहुत ज्यादा क्यूट भी लगता है, इवन लड़कियां तो उस पर फिदा हैं। मुबाई बोलता है अपना मुंह बंद करो और जल्दी से मुझे डिवोर्स पेपर पकड़ाओ। मुबाई डिवोर्स पेपर पर साइन करने जा ही रहा होता है, तभी वो फिर से लैन को इमेजिन करने लग जाता है। लैन उसे बोल रही होती है अच्छा हुआ तुम फाइनली डिवोर्स पेपर पर साइन कर रहे हो, फाइनली मुझे तुम जैसे कचरे से छुटकारा मिल जाएगा। ये सोचकर मुबाई फिर से डिवोर्स पेपर पर साइन नहीं करता और अपने असिस्टेंट को बोलता है डिवोर्स के लिए मैंने पहले बोला था तो वो मुझे डिवोर्स पहले कैसे दे सकती है। तभी मुबाई को घर से उसकी मेड का कॉल आ जाता है। मैडम अपना बैग लेकर घर से जा रही हैं। लैन अपना लगेज कार में डालकर जा ही रही होती है, तभी मुबाई वहाँ पर आ जाता है। तुम कहाँ जा रही हो? लैन बोलती है तुम क्या करोगे जानकर? मुबाई बोलता है अभी तक मैंने तुम्हें डिवोर्स पेपर साइन कर कर नहीं दिए हैं, इसका मतलब अभी भी मैं तुम्हारा हस्बैंड हुआ, यानी कि मुझे जानने का पूरा हक है मेरी वाइफ कहाँ जा रही है। पर लैन उसे दूर कर कर जाने लगती है। लैन गिरने वाली होती है, मुबाई उसे पकड़ लेता है। एक तरफ तो तुम मुझसे डिवोर्स लेना चाहती हो और दूसरी तरफ जानकर बार बार मेरी बाहों में गिर जाती हो। ये सब तुम मेरा अटेंशन पाने के लिए कर रही हो ना, मुझे अच्छे से पता है तुम मुझसे बिल्कुल भी डिवोर्स नहीं लेना चाहती हो। लैन बोलती है तुम्हारा भेजा खराब हो गया है क्या? पहले तो तुम खुद ही मुझे डिवोर्स देना चाहते थे, अब मैं मान गई हूँ तो तुम पीछे क्यों हट रहे हो?
मुबाई बोलता है, तुम यही चाहती थी ना मैं तुम्हारे इतने क्लोज आऊं, क्या इतना काफी नहीं है? ये बोलकर वो उसे किस कर लेता है। लैन उसे दूर हटाकर एक चाटा लगा देती है। उसके बाद लैन अपने फ्रेंड येन से मिलने आ जाती है। सॉरी मुझे आने में लेट हो गया, एक पागल आदमी मेरे पीछे पड़ गया था, उसी से पीछा छुड़वाने में मुझे टाइम लग गया। लैन बोलता है, क्या तुम मुबाई की बात कर रही हो? लैन बोलती है, हाँ पता नहीं वो पागलों जैसी हरकतें क्यों कर रहा है, पहले तो वो खुद ही मुझे छोड़ना चाहता था और अब मैं मान गई हूँ तो मेरे पीछे ही पड़ गया है। वैसे मैंने तुम्हें जिस चीज के बारे में पता लगाने को कहा था, क्या तुम्हें उस बारे में कुछ पता चला? यान बोलता है, तुमने सही गेस किया था, तुम्हारी मोम जो भी प्रॉपर्टी तुम्हारे नाम पर कर कर गई थी वो सब तुम्हारी स्टेप मोम और डैड ने अपने नाम पर करवा ली है। यान बोलती है, उन्होंने मेरी याददाश्त जाने का फायदा उठाया है, तभी मैं कहूँ उन्होंने मुझसे इतनी सारी प्रॉपर्टी के पेपर्स पर साइन क्यों कराया था। वैसे thank you, मेरी लाइफ में इतनी सारी प्रॉब्लम चल रही है, भी तुम मेरी हेल्प करने के लिए रेडी हो गए। यान बोलता है, तुम सारा काम मुझ पर छोड़ सकती हो, मुझे तुम्हारे लिए काम करने में अच्छा लगता है। लैन खाना खाने लग जाती है और यान बस उसे देखे जा रहा होता है क्योंकि वो उसे मन ही मन पसंद करता है। दूसरी तरफ असिस्टेंट मुबाई को बताता है, कल आपके ससुर ने आपको डिनर पर बुलाया है, पर मुबाई जाने से साफ मना कर देता है। असिस्टेंट बताता है, लेकिन आपकी वाइफ वहाँ पर आने वाली है। नेक्स्ट डे का सीन दिखाया जाता है। लैन के डैड और उनकी मिस्ट्रेस अपनी बेटी के साथ डिनर टेबल पर बैठकर मुबाई का वेट कर रहे होते हैं। लैन की स्टेप सिस्टर बोल रही होती है, लैन की सारी प्रॉपर्टी हमारे पास आ गई है, तो क्यों ना हम लैन को घर से निकाल दें। मोम बोलती कितनी मुश्किलों से मैंने लैन की शादी मुंबई से कराई थी ताकि उसके हस्बैंड की कंपनी का फायदा हम लोग उठा सके। हमारे डैड की कंपनी का सारा काम उनकी कंपनी पर ही डिपेंड है, इसलिए हम लैन को इतनी आसानी से घर से नहीं निकाल सकते हैं। तभी वहाँ पर लैन आ जाती है। स्टेप मोम तो एक्टिंग करने लग जाती है, मैं तो तुम्हें बहुत ज्यादा मिस कर रही थी, अच्छा हुआ तुम घर आ गई। लैन बोलती है, ये मेरा ही घर है, क्या मुझे खुद के घर में आने के लिए भी परमिशन लेनी पड़ेगी? डैड बोलते हैं, तुम अपनी मोम से ये किस तरीके से बात कर रही हो? लैन बोलती है, आप अच्छे से जानते हो ये मेरी मोम नहीं है, मेरी मोम तो बहुत पहले ही मर चुकी हैं। उसके बाद लैन अपनी स्टेप सिस्टर को बोलती है, तुम मेरी जगह पर क्यों बैठी हो? मेरी शादी को कुछ महीने ही हुए हैं और तुमने मेरी जगह भी ले ली, तुमने ऐसे सोचने की भूल भी कैसे की? अगर मैं नहीं हुई तो तुम मेरी जगह ले सकती हो, कहीं तुम्हें ये तो नहीं लग रहा तुम इस घर की बेटी बन गई हो? शाओ बोलती है, बिल्कुल मैं इस घर की बेटी हूँ। लैन डैड को बोलती है, देखो ना ये क्या बोल रही है, इसे तो स्टेप मोम अपने साथ लेकर आई थी और देखो अब ये मेरी बहन बनना चाहती है। डैड बोलते हैं, अरे तुम दोनों झगड़ा मत करो, तुम दोनों ही मेरी बेटी हो। स्टेप मॉम शाओ को बोलती है, तुम दूसरी चेयर पर बैठ जाओ, यहाँ पर लैन को बैठने दो। शाओ तो गुस्से में लैन पर पानी फेंकने वाली थी, लेकिन लैन ही उस पर पानी फेंक देती है। शाओ गुस्से में वहाँ से भाग जाती है। स्टेप मोम भी उसके पीछे चली जाती है। डैड लैन पर चिल्लाने लग जाते हैं, यहाँ कर तुम ये सब क्या कर रही हो? लैन बोलती है, क्या आप भूल गए आपकी सगी बेटी मैं हूँ? डैड पूछते हैं, आखिरकार तुम करना क्या चाहती हो?
लैन बोलती है, आप ही ने तो मुझे यहाँ पर बुलाया था ना, वैसे मुझे भी आपसे काम था, उसी बारे में मैं आपसे बात करने आई थी। आप वो सारी प्रॉपर्टी मेरे नाम कर दे जो मेरी मोम मेरे लिए छोड़कर गई थी, वरना मैं आपकी मिस्ट्रेस और उस बेटी को घर से बाहर निकाल दूंगी। तभी मोबाइल उनके घर के पास पहुंच जाता है और उन लोगों के झगड़े की आवाज सुनने लग जाता है। लैन के डैड गुस्से में गिलास उस पर फेंक रहे होते हैं, लेकिन मोबाइल उसे कैच कर लेता है और लैन डैड को वार्निंग देता है, बेशक आप इसके डैड हो पर मैं इसका पति हूँ, इसलिए मैं अपनी वाइफ के साथ दोबारा ऐसी कोई चीज होते हुए नहीं देख सकता, इसलिए दोबारा से उस पर चिल्लाने और मारने की कोशिश मत करना, नहीं तो मुझे भी नहीं मालूम मैं आपके साथ क्या करूँगा। डैड बोलते अरे ये दोनों बहनें झगड़ा करने लग गई थी, इसीलिए मुझे थोड़ा गुस्सा आ गया था। लो अब तुम आई गए हो तो साथ में डिनर करते हैं ना। मोबाइल बोलता है, मैं यहाँ पर डिनर करने नहीं, अपनी वाइफ को ले जाने आया हूँ। बोलकर मोबाइल लैन का हाथ पकड़कर उसे बाहर लेकर आ जाता है। बाहर आकर लैन बोलती है, मेरा हाथ छोड़ो और ये सब तुम क्या कर रहे हो? मोबाइल बोलता है, मैंने तुम्हारी अभी हेल्प करी और तुम ये सब क्या बोल रही हो, तुम्हें तो मुझे thank you बोलना चाहिए ना। लैन बोलती है, मैं तुम जैसे इंसान को thank you क्यों बोलूंगी, और भूलो मत वैसे हमारा डिवोर्स होने वाला है। मोबाइल बोलता है, पर अब मैं तुम्हें डिवोर्स नहीं देने वाला क्योंकि मुझे तुम में इंटरेस्ट आने लगा है। लैन बोलती है, तुम इतनी बड़ी कंपनी की सीईओ हो पर अपनी बात पर टिकना नहीं आता। ये बोलकर वो गुस्से में जा रही होती है। मोबाइल गुस्से में पेड़ पर पंच मारता है पर उसी के हाथ पर लग जाती है। बेचारे को बहुत दर्द हो रहा था, पर लैन जैसे ही पीछे मुड़कर देखती है मोबाइल नॉर्मल होने की एक्टिंग कर रहा होता है। लैन बोलती है, मैं तुम्हें वार्न कर रही हूँ, जल्दी से जल्दी मुझे डिवोर्स पेपर साइन करके भेज दो। ये बोलकर वो वहाँ से चली जाती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, न्यू अपडेट्स के लिए बेल आइकन का बटन प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सारंगे बाय बाय।